बहुमत नहीं, भारी बहुमत कहा जाएगा। सीट है भारतीय जनता पार्टी के पास, मुख्यमंत्री तय क्यों नहीं कर पा रहे सर? कौन होगा मुख्यमंत्री?
देखिए, एक ऐसा ये प्रश्न है मुख्यमंत्री कौन होगा, इसका निर्णय अगर आप चुनाव के पहले नहीं करते हैं तो चुनाव के बाद करना ही पड़ता है।
तो आपको क्या लगता है कि जीत का मुख्य कारण कौन है?
देखिए, ये तो बहुत साफ है कि जीत का श्रेय, बड़ा श्रेय अगर किसी को जाता है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ही जाता है।
महिलाओं को बढ़ावा देने की बात की जा रही है तो मध्य प्रदेश में कोई महिला चेहरा रहेगा मुख्यमंत्री के लिए?
हो भी सकता है, एक, एक ऐसा कोई चेहरा हो सकता है मध्य प्रदेश में महिला का जो आपने सोचा भी नहीं हो या मैंने भी नहीं सोचा हो कि ये मुख्यमंत्री कैसे बन सकती है। छत्तीसगढ़ में किसी आदिवासी को भी बना सकते हैं, क्योंकि आदिवासी राष्ट्रपति बना चुके हैं वो, और आदिवासी एक बड़ा मुद्दा था जिसकी वजह से न केवल मध्य प्रदेश बल्कि छत्तीसगढ़ में भी भारतीय जनता पार्टी ने जबरदस्त जीत हासिल की है।
देश के पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव संपन्न हुए। निर्णय आया कि देश के तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। अब सवाल ये उठता है कि तीनों प्रदेशों में भारतीय जनता पार्टी अपना मुखिया किसे चुनती है? सवाल मध्य प्रदेश में भी है कि मध्य प्रदेश का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। कयास तो कई सारे लगाए जा रहे हैं, उन कयासों की भूमिका किस तरह से बन रही है, हमारे साथ इस सारे विषय पर चर्चा करने मध्य प्रदेश के वरिष्ठ पत्रकार सतीश एरिया जी हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सवाल यही है, बहुमत नहीं भारी बहुमत कहा जाएगा। सीट है भारतीय जनता पार्टी के पास, मुख्यमंत्री तय क्यों नहीं कर पा रहे सर? कौन होगा मुख्यमंत्री?
देखिए, एक ऐसा ये प्रश्न है, मुख्यमंत्री कौन होगा, इसका निर्णय अगर आप चुनाव के पहले नहीं करते हैं तो चुनाव के बाद करना ही पड़ता है। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को जो बहुमत मिला है जबरदस्त, वो हम कह सकते हैं कि वो एक तरह से 2003 की स्थिति में है। वो एक सौ छियासठ सीटें बहुत होती हैं, बहुत जबरदस्त बहुमत उसको मिला है। सवाल यही है कि मुख्यमंत्री कौन होगा। जहां तक चेहरे की बात है तो भारतीय जनता पार्टी के पास न केवल मध्य प्रदेश में बल्कि राजस्थान और छत्तीसगढ़ में एक से ज्यादा ऐसे चेहरे हैं जो मुख्यमंत्री बन सकते हैं। पहला नाम तो मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान का है, जिनका 18 वर्षों का अनुभव है और जिनकी बदौलत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा तो था ही, लेकिन शिवराज सिंह चौहान का जो कामकाज है वो, और खासकर लाडली बहना योजना जिसका एक बहुत जबरदस्त, जिसको हम कह सकते हैं 2 से 3 फीसदी वोट ज्यादा भारतीय जनता पार्टी को मिला है, कुल मिला के 8 फीसदी जो वोट है उसमें उसका एक बड़ा रोल है। तो पार्टी को सहज नहीं होगा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की बजाय किसी और को मुख्यमंत्री बनाना। हो ये भी सकता है कि केंद्र में आज हमने देखा कि केंद्रीय मंत्री जिनको चुनाव लड़ाया गया था और जो जीत भी गए थे, नरेंद्र सिंह तोमर हैं, प्रहलाद सिंह पटेल हैं, और जो सांसद जो जीते हैं उनके सबके आज इस्तीफे लोकसभा से हो गए हैं। इसका साफ मतलब यह है कि वो अब प्रदेश की राजनीति में ही काम करेंगे। उनमें से कोई ऐसा भी हो सकता है जो बाद में संगठन में 2024 में कोई उनको बड़ी जिम्मेदारी मिले। लेकिन इससे अब ये कयास लग रहे हैं कि मुख्यमंत्री के अलावा क्या भारतीय जनता पार्टी उप मुख्यमंत्री भी बनाएगी। सामान्य तौर पर यह माना जाता है कि उप मुख्यमंत्री तब बनाना पड़ता है जब संगठन की कोई कमजोरी होती है या बहुमत नहीं होता है या साधने के लिए करना पड़ता है।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जो राष्ट्रीय नेतृत्व है, उसकी जो एक, एक कार्यशैली है, हो सकता है 2024 का कोई राजनीतिक समीकरण साधने के लिए उप मुख्यमंत्री पद भी क्रिएट किया जा सके, बनाया, बना दिया जाए, किसी नेता को उप मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है या दो उप मुख्यमंत्री भी बनाए जा सकते हैं। लेकिन क्या होने वाला है, मुझे लगता है कि मोदी जी ही तय करेंगे। मोदी जी ने अपने चेहरे पर पूरा चुनाव ले लिया था, Madhya Pradesh, छत्तीसगढ़ और राजस्थान का भी। तो मुझे लगता है तीनों राज्यों में एक दो दिन में मुख्यमंत्री तय कर दिया जाएगा।
जब बात आती है चेहरे की, जब बात आती है नतीजे की, Madhya Pradesh के ही वरिष्ठ नेता भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान में विधायक इंदौर से कैलाश विजयवर्गीय जी, जब उनके सामने सवाल पूछा गया लाडली बहना का, तो उन्होंने कहा कि मोदी फैक्टर है, छत्तीसगढ़ राजस्थान में तो लाडली बहना नहीं है, तो मोदी जी के चेहरे पे जीत हुई है। तो आपको क्या लगता है कि जीत का मुख्य कारण कौन है और किस कारण को देखते हुए किस प्रकार की समीकरण बनेंगी कि अगला मुख्यमंत्री Madhya Pradesh को मिलेगा?
देखिए, ये तो बहुत साफ है कि जीत का श्रेय, बड़ा श्रेय अगर किसी को जाता है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ही जाता है, क्योंकि कैलाश विजयवर्गीय जी की ये बात बिल्कुल सही है कि छत्तीसगढ़ में तो लाडली बहना नहीं थी या राजस्थान में तो नहीं थी, लेकिन Madhya Pradesh में लाडली बहना योजना ने असर दिखाया, ये भी बहुत साफ दिखता है, क्योंकि ये आठ फीसदी का जो वोट का अंतर है वो सिर्फ नरेंद्र मोदी के चेहरे पर नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित नहीं किया था, इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि इस जीत का श्रेय शिवराज सिंह चौहान को मिलेगा और वो फिर से मुख्यमंत्री बन जाएँगे। इस तरह की दावेदारी वो खुद भी नहीं कर रहे हैं। कैलाश विजयवर्गीय का ऐसा कहना इसलिए भी राजनीतिक हम कह सकते हैं क्योंकि वो भी एक दावेदार माने जा रहे हैं, और वो दावेदार क्यों नहीं हो, क्योंकि ये शिवराज सिंह चौहान हैं, नरेंद्र सिंह तोमर हैं, प्रहलाद सिंह पटेल हैं, ये सब समकक्ष राजनेता हैं छात्र राजनीति के जमाने से, या अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की जो राजनीति है उस जमाने से अगर हम देखें तो ये सब समकालीन है, बराबरी के नेता हैं, और कौन मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहेगा।
सर, कयास तो ये भी लगाए जा रहे हैं कि उप मुख्यमंत्री बनाए जाएँगे, जैसे आपने पहले बताया है, तो उलझन है कहाँ पे? उलझन पूरी की पूरी जो फ़िल्म हो वो उलझी कहाँ पे है सर?
नहीं, ये ये असल में क्या है, मीडिया में हम लोगों को ये लग रहा है कि कोई फिल्म उलझी हुई है, और इस फिल्म के जो डायरेक्टर हैं, जो निर्माता निर्देशक हैं, नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह और जगत प्रकाश नड्डा जी, उनके मन में कोई, मुझे नहीं लगता कोई दुविधा होगी, और वो ये दो दिन में मेरे को लगता है एकदम साफ सामने आ जाएगा।
क्योंकि
लेकिन उनका जो भी फैसला होगा वो पार्टी के हित में होगा, और 2024 में नरेंद्र मोदी जी की, जिसको हम कहते हैं हैट्रिक बनाने के लिए ही होगा। इंतजार आपको हम सबको करना पड़ेगा। हम ये कर सकते हैं कि हम दो दिन में लगातार कयास लगाते रहें, सोचते रहें, बात करते रहें। विपक्ष के लोग भी यही कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग भी यही कर रहे हैं, और जैसा कि मोदी और अमित शाह की जो टीम है या उनकी जोड़ी है, वो एक हमेशा चौंकाने वाला काम करती है। एकदम कई बार नया फ्रेश चेहरा भी वो आती है।
सर, महिला आरक्षण बिल की बात होती है, फिर उसके बाद महिलाओं को आरक्षण देने की बात हो रही है, फिर महिलाओं को बढ़ावा देने की बात की जा रही है, तो मध्य प्रदेश में कोई महिला चेहरा रहेगा मुख्यमंत्री के लिए?
हो भी सकता है, एक, एक ऐसा कोई चेहरा हो सकता है मध्य प्रदेश में महिला का जो आपने सोचा भी नहीं हो या मैंने भी नहीं सोचा हो कि ये मुख्यमंत्री कैसे बन सकती हैं। लेकिन ऐसी भी कई महिला विधायक हैं जो ओबीसी में भी हैं, दो बार तीन बार की विधायक हैं। भोपाल की जो पूर्व महापौर हैं और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल गौर, गौर की जो पुत्र वधू है वो तीसरी बार विधायक बनी है, तो वो आदि ओबीसी भी है, वो हो सकता है वो बन सकती है। छत्तीसगढ़ में किसी आदिवासी को भी बना सकते हैं, क्योंकि आदिवासी राष्ट्रपति बना चुके हैं वो, और आदिवासी एक बड़ा मुद्दा था जिसकी वजह से न केवल मध्य प्रदेश बल्कि छत्तीसगढ़ में भी भारतीय जनता पार्टी ने जबरदस्त जीत हासिल की है। तो आदिवासी चेहरा हो सकता है छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में कोई ओबीसी चेहरा हो सकता है और ओबीसी महिला भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये जो भी फैसला होगा मुझे लगता है 2024 के मद्देनजर ही होगा और निश्चित रूप से उनके पास पर्याप्त समय है, पर्याप्त बहुमत है और निर्णय क्षमता भी है, तो अच्छा निर्णय ही कोई आएगा जो मध्य प्रदेश के हित में भी होगा और भारतीय जनता पार्टी के भी हित में रहेगा, ऐसा मुझे लगता है।
कुल मिलाकर ये पूरी संभावना है कि जो भी निर्णय रहेगा, जो भी मध्य प्रदेश का अगला मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, वो 2024 की प्री प्लानिंग होगी। आ, अगर देखा जाए तो हर राज्य में, चाहे छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, यहाँ से लगभग सात सात छह छह लोगों के नाम सामने आ रहे हैं और कोई भी मुख्यमंत्री बनने के कयास लगाए जा रहे हैं। अब एक दो दिन में यह साफ होगा कि कौन मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनता है। लोगों की सांसें थमी हुई हैं और कश्मोकश जारी है। आप हमारे साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए आयुध। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम फेसबुक, इंस्टा, यूट्यूब, ट्विटर हर जगह मौजूद है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।